नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त केबी। तो आज के इस वीडियो में हम हमारे देश के जो भी 17 राष्ट्रीय प्रतीक हैं उन सारे राष्ट्रीय प्रतीक के बारे में डिटेल में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा और वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो इसे लाइक करने के साथ अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करिएगा। तो चलिए अब इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। देखिए, अगर हम लोग नेशनल सिंबल या फिर राष्ट्रीय प्रतीक की बात करते हैं तो किसी भी देश के जो भी नेशनल सिंबल होते हैं मुख्य रूप से उस देश की जो प्राचीन विरासत रही है, वहाँ का जो कल्चर रहा है या जो भी उनके प्राचीन ट्रेडिशन वगैरह रहे हैं, उन्हीं के ऊपर ये आधारित होते हैं। तो आपको ये ध्यान रखना है कि वर्तमान में हमारे देश में आपको टोटल इस प्रकार के 17 राष्ट्रीय प्रतीक देखने को मिलेंगे। तो आइए सबसे पहले हम लोग ये जो 17 राष्ट्रीय प्रतीक हैं उनको जान लेते हैं, फिर इनसे जुड़े हुए जो भी महत्वपूर्ण तथ्य आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं उनको भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो पहले हम लोग बात करेंगे हमारे राष्ट्रीय झंडे की। तो आप सभी को पता होगा कि हमारे देश का जो National Flag है वो आपका तिरंगा है। राष्ट्रीय चिन्ह की अगर हम लोग बात करते हैं तो आपको ध्यान रखना है कि जो आपके अशोक का स्तंभ है वही हमारे भारत का राष्ट्रीय चिन्ह है। फिर बात करते हैं राष्ट्रगान की, तो ध्यान रखिएगा जनगण मन ये हमारे भारत का राष्ट्रगान है। राष्ट्रीय गीत की अगर हम लोग बात करते हैं तो वंदे मातरम ये हमारे भारत का राष्ट्रीय गीत है। राष्ट्रीय पशु की अगर हम लोग बात करते हैं तो आपको ध्यान रखना है कि रॉयल बंगाल टाइगर ये हमारे भारत का नेशनल Animal है। फिर बात करेंगे नेशनल हेरिटेज Animal की, यानी कि राष्ट्रीय विरासत पशु की। तो जो हमारे देश में एशियाई हाथी पाए जाते हैं इनको भारत सरकार के द्वारा राष्ट्रीय विरासत पशु के तौर पर घोषित किया गया है। आगे बात करेंगे राष्ट्रीय जलीय जीव या फिर राष्ट्रीय जलीय पशु की। तो गंगा नदी में जो हमारी डॉल्फिन पाई जाती है इसी को भारत सरकार के द्वारा राष्ट्रीय जलीय जीव के तौर पर घोषित किया गया है। आगे बात करेंगे राष्ट्रीय वृक्ष यानी कि National Tree की। तो बरगद यानी कि जो बनियान Tree होता है उसको हमारे देश के राष्ट्रीय वृक्ष के तौर पर घोषित किया गया है। आगे बात करेंगे हमारे देश का जो राष्ट्रीय पक्षी है यानी कि नेशनल बर्ड की बात करें तो पीकॉक यानी कि मोर हमारे यहाँ का राष्ट्रीय पक्षी है। राष्ट्रीय नदी यानी कि नेशनल रिवर की अगर हम लोग बात करते हैं तो गंगा हमारे भारत की राष्ट्रीय नदी है।
राष्ट्रीय फूल यानी कि हमारे देश का जो National Flower है वो आपका कमल है। कौन सा? जो आपके लोटस का फ्लावर होता है उसको राष्ट्रीय फूल का दर्जा दिया गया है। राष्ट्रीय मुद्रा की अगर हम लोग बात करते हैं तो आपको ध्यान रखना है कि भारतीय रुपया हमारे यहाँ की राष्ट्रीय करेंसी है। फिर बात करेंगे राष्ट्रीय खेल की, तो वैसे आपको ध्यान रखना है कि आधिकारिक तौर पर हमारे देश का कोई भी राष्ट्रीय खेल नहीं है, तो ये ज़रूर ध्यान रखिएगा। लेकिन आज़ादी के समय या आज़ादी के पहले और बाद के समय में हमारे भारत का दुनिया के हॉकी के खेल में वर्चस्व था, इसीलिए कई बार हम लोग हॉकी को राष्ट्रीय खेल मान लेते हैं। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि आधिकारिक तौर पर हॉकी हमारे यहाँ का राष्ट्रीय खेल नहीं है। राष्ट्रीय फल की अगर हम लोग बात करते हैं तो आपको ध्यान रखना है कि जो आम होता है वो हमारे यहाँ का राष्ट्रीय फल है। राष्ट्रीय सब्जी की बात करें तो पंपकिन यानी कि जो हमारा कद्दू होता है उसको नेशनल वेजिटेबल का दर्जा दिया गया है। इसी प्रकार से राष्ट्रीय कैलेंडर की अगर हम लोग बात करते हैं तो जो हमारा शक संवत है यानी कि जो आपका शक कैलेंडर है वो हमारे यहाँ का राष्ट्रीय कैलेंडर है। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है कि हमारे यहाँ का जो राष्ट्रीय शपथ है वो निष्ठा की शपथ है। और अगर हम लोग राष्ट्रीय सरीसृप की बात करते हैं तो किंग कोबरा हमारे यहाँ का नेशनल रेप्टाइल है। तो ये सारे पॉइंट आपको ध्यान रखने हैं। अब आइए इन सभी के बारे में हम लोग डिटेल में डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे हमारे भारत के राष्ट्रीय झंडा यानी कि तिरंगा के बारे में। तो आपको ये ध्यान रखना है कि 22 जुलाई 1947 को हमारे देश का जो तिरंगा झंडा है इसको भारत की सरकार के द्वारा या फिर हमारे संविधान सभा के द्वारा अपनाया गया था। अगर हम लोग अपने तिरंगे झंडे की बात करते हैं तो ऊपर आपको केसरिया रंग, बीच में आपको सफ़ेद रंग, नीचे आपको हरा रंग देखने को मिलेगा। इसके बीचों बीच में आपको अशोक का चक्र नीले रंग में देखने को मिलेगा और इसमें आपकी टोटल 24 तीलियां हैं। आपको ये भी ध्यान रखना है कि अगर हम लोग तिरंगे के लंबाई और चौड़ाई के अनुपात की बात करते हैं तो इसका अनुपात होता है थ्री इस टू टू, यानी कि अगर लंबाई तीन मीटर है तो इसकी चौड़ाई दो मीटर होना अनिवार्य है। किसने डिजाइन किया था तो आपको ये भी ध्यान रखना है कि जो हमारे पिंगली वेंकैया साहब हैं उन्हीं के द्वारा हमारे तिरंगे झंडे को डिजाइन किया गया था। राष्ट्रीय झंडे के बाद अब हम लोग बात करेंगे हमारे भारत का जो राष्ट्रीय चिन्ह है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि हमारे यहाँ पर जो अशोक का सिंह चतुर्मुख स्तंभ शीर्ष है इसी को राष्ट्रीय चिन्ह के तौर पर अपनाया गया है। कब अपनाया गया था? तो 26 जनवरी 1950 को इसको राष्ट्रीय चिन्ह के तौर पर अपनाया गया था। आपको ये भी ध्यान रखना है कि ये जो हमारे अशोक का सिंह चतुर्मुख स्तंभ शीर्ष है, ये आपके बेहतर शासन, बेहतर संस्कृति और शांति का सिंबल है और इसीलिए भारत सरकार के द्वारा इसको अडॉप्ट किया गया था। आपको ये भी ध्यान रखना है कि इसके नीचे एक आदर्श वाक्य भी है जो कि हमारा सत्यमेव जयते है, जिसको आपके मुंडकोपनिषद से लिया गया है, यानी कि जो हमारा मुंडक उपनिषद है उसी से इस ध्येय वाक्य को लिया गया है। बाकी अगर हम लोग अशोक के इस सिंह चतुर्मुख स्तंभ शीर्ष की बात करते हैं तो ये आपको वाराणसी के सारनाथ संग्रहालय में देखने को मिल जाएगा। तो ये जरूर ध्यान रखिएगा कि सारनाथ संग्रहालय में इसको संरक्षित किया गया है। अब बात करेंगे भारत के राष्ट्रगान की। तो आपको ध्यान रखना है कि जनगण मन ये हमारे भारत का राष्ट्रगान है। आप सभी को पता होगा कि हमारे गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा भारत के राष्ट्रगान को लिखा गया था। किस भाषा में? मूल रूप से ये आपके बंगाली भाषा में लिखा गया था। आप सभी को ये भी पता होना चाहिए कि राष्ट्रगान के जो गायन की अवधि है ये आपकी बावन सेकंड होती है। परीक्षा में कई बार पूछा जाता है कि राष्ट्रगान पहली बार हमारे देश में कब गाया गया था, तो आपको ये ध्यान रखना है कि 1911 में 27 दिसंबर के दिन कांग्रेस का जो कलकत्ता में अधिवेशन हो रहा था उसी दौरान पहली बार राष्ट्रगान को गाया गया था। और परीक्षा के ही दृष्टिकोण से आप लोग ये भी ध्यान रखेंगे कि हमारे भारत का जो राष्ट्रगान है इसको आधिकारिक तौर पर 24 जनवरी 1950 को अपनाया गया था। कब? 24 जनवरी 1950 को भारत के राष्ट्रगान को अपनाया गया था। फिर बात करते हैं भारत के राष्ट्रीय गीत की। तो आप सभी को पता होगा कि वंदे मातरम हमारे भारत का राष्ट्रीय गीत है। किसने लिखा है? तो बंकिम चंद्र चटर्जी जी के द्वारा संस्कृत भाषा में इसको लिखा गया था। ये आप लोग जरूर ध्यान रखिएगा। अगर हम लोग राष्ट्रीय गीत की बात करते हैं तो आपको ये भी ध्यान रखना है कि 1896 में कांग्रेस पार्टी का जो कलकत्ता में अधिवेशन हुआ था उस दौरान सबसे पहली बार राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम को गाया गया था। तो अगर हम लोग राष्ट्रगान की बात करते हैं तो वो 1911 में पहली बार गाया गया, जबकि अगर हम लोग राष्ट्रीय गीत की बात करें तो ये आपके 1896 में गाया गया था। इसे कब अपनाया गया था? तो 24 जनवरी 1950 के दिन हमारे भारत के राष्ट्रीय गीत और राष्ट्रीय गान दोनों को एक साथ अपनाया गया।
अब बात करेंगे भारत के राष्ट्रीय कैलेंडर की। तो आपको ये ध्यान रखना है कि शक संवत के ऊपर हमारे भारत का राष्ट्रीय कैलेंडर आधारित है। आप सभी को ये पता होगा कि इस कैलेंडर के अनुसार चैत्र हमारा पहला मंथ होता है, जो कि जनरली आपके मार्च में शुरू होता है बसंत ऋतु से। तो आपको ध्यान रखना है कि भारतीय कैलेंडर का पहला माह चैत्र होता है। किसके द्वारा इस कैलेंडर की शुरुआत की गई थी? तो आपने कुषाण वंश के एक बहुत ही महत्वपूर्ण शासक कनिष्क का नाम सुना होगा। तो कनिष्क के द्वारा 18वीं शताब्दी में शकों को हराया गया था और इन्हीं शकों को हराने के बाद कनिष्क के द्वारा आपके शालिवाहन शक या फिर शक संवत की शुरुआत की गई थी। तो चाहे आप इसको शक संवत कहिए या फिर शालिवाहन शक कहिए, दोनों का ही मतलब एक है। इसे कब अपनाया गया? तो 22 मार्च 1957 को ग्रेगोरियन कैलेंडर के साथ में हमारे भारत के राष्ट्रीय कैलेंडर के तौर पर शक कैलेंडर को अपनाया गया था। अब बात करेंगे भारत के राष्ट्रीय पशु की। तो भारत के राष्ट्रीय पशु की बात करते हैं तो हमारा जो रॉयल बंगाल टाइगर है ये वर्तमान में आपके भारत का राष्ट्रीय पशु है। आपको ये ध्यान रखना है कि हमारे यहाँ पर जो राष्ट्रीय वन्यजीव बोर्ड है उसके द्वारा 1969 में पहली बार आपके शेर को राष्ट्रीय पशु घोषित किया गया था, लेकिन उसके बाद 1973 में राष्ट्रीय वन्यजीव बोर्ड के द्वारा शेर के स्थान पर बाघ को राष्ट्रीय पशु घोषित किया गया। अब बाघ को क्यों किया गया? क्योंकि एक तो आपके प्रोजेक्ट टाइगर की भी शुरुआत हुई थी 1973 में बाघों के संरक्षण के लिए। बाघों की अगर हम लोग बात करते हैं तो इनकी ताकत, इनके अंदर जो फुर्तीलापन होता है और इनकी जो अपार शक्ति होती है, उसी को मद्देनजर रखते हुए भारत सरकार के द्वारा राष्ट्रीय पशु के तौर पर रॉयल बंगाल टाइगर को घोषित किया गया था। अब बात करेंगे भारत के राष्ट्रीय विरासत पशु की। तो आपको ये ध्यान रखना है कि हमारे यहाँ का जो राष्ट्रीय विरासत पशु है वो हमारा एशियन एलिफेंट है, यानी कि जो एशियाई हाथी है, इसी को राष्ट्रीय विरासत पशु के तौर पर घोषित किया गया है। कब घोषणा हुई थी तो ये भी परीक्षा में पूछा जाता है, ध्यान रखेंगे। वर्ष 2010 में भारत सरकार के द्वारा हमारा जो एशियाई हाथी है उसको राष्ट्रीय विरासत पशु के तौर पर घोषित किया गया था। आप सभी को ये भी पता होगा कि भारत सरकार के द्वारा वर्ष उन्नीस बानवे में हाथियों के संरक्षण के लिए प्रोजेक्ट एलिफेंट की शुरुआत की गई थी। किसकी? प्रोजेक्ट एलिफेंट की शुरुआत की गई थी। और वर्तमान में आपको हमारे देश में टोटल 32 एलिफेंट रिजर्व भी देखने को मिलेंगे। तो एलिफेंट रिजर्व और टाइगर रिजर्व के ऊपर मैंने सेपरेट वीडियो बना रखी है, अगर आपने नहीं देखा है तो ऊपर के आई बटन पर या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में उनकी लिंक मिल जाएगी, तो वहां से आप इन वीडियोस को भी जरूर देख लीजिए। फिर बात करेंगे भारत के राष्ट्रीय जलीय पशु की। तो ध्यान रखिएगा, हमारे यहाँ के गंगा नदी में जो आपकी डॉल्फिन पाई जाती है, जो कि एक मैमल भी है, यानी कि एक स्तनधारी जीव है, इसको राष्ट्रीय जलीय जीव का दर्जा दिया गया है। आपको ये भी ध्यान रखना है कि बिहार के जो सीएम हैं वर्तमान में नीतीश कुमार साहब, उनके द्वारा ये मांग रखी गई थी कब? 2009 में, जब आपके गंगा नदी घाटी प्राधिकरण की बैठक हो रही थी कि डॉल्फिन को राष्ट्रीय जलीय पशु के तौर पर घोषित किया जाए, तो उस समय हमारे देश के पीएम डॉक्टर मनमोहन सिंह जी के द्वारा आपके डॉल्फिन को राष्ट्रीय जलीय जीव के तौर पर घोषित किया गया था। तो ये ध्यान रखिएगा कि अक्टूबर 2009 में गंगा नदी की जो डॉल्फिन है इसको राष्ट्रीय जलीय जीव के तौर पर घोषित किया गया। फिर बात करेंगे भारत के राष्ट्रीय पक्षी की। तो आप सभी को पता होगा कि हमारे यहाँ का जो मोर है इसको राष्ट्रीय पक्षी का दर्जा दिया गया है। आपको ये भी ध्यान रखना है कि 1 फरवरी उन्नीस सौ तिरसठ को मोर को हमारे देश में राष्ट्रीय पक्षी के तौर पर घोषित किया गया था। मोर के अगर हम लोग साइंटिफिक नेम की बात करते हैं तो ये भी आप लोग ध्यान रखिएगा, पाओ क्रिस्टातुस इसका साइंटिफिक नेम है। क्या है? पाओ क्रिस्टातुस इसका साइंटिफिक नेम है। आगे बात करेंगे भारत की राष्ट्रीय नदी की। तो ध्यान रखिएगा, हमारे यहाँ की जो राष्ट्रीय नदी है वो आपकी गंगा नदी है और हमारे गंगा नदी को वर्ष 2008 में राष्ट्रीय नदी के तौर पर घोषित किया गया था। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। बाकी गंगा नदी के बारे में आप सभी को पता होगा कि इसकी टोटल लंबाई 2525 किलोमीटर है। ये जो नदी है वो हमारे उत्तराखंड राज्य में गंगोत्री नाम के हिमनद से निकलती है। उत्तराखंड के बाद ये प्रवेश करती है उत्तर प्रदेश में, फिर आपके बिहार में, झारखंड के एक ज़िले और फिर जाती है पश्चिम बंगाल में और पश्चिम बंगाल से ये इंटर कर जाती है बांग्लादेश में। आगे बात करेंगे भारत के राष्ट्रीय वृक्ष की। तो आप सभी को अच्छे से ये पता होना चाहिए कि बनियान Tree यानी कि जो बरगद का पेड़ है उसको हमारे देश में राष्ट्रीय वृक्ष का दर्जा दिया गया है। कब इसको दर्जा दिया गया था? तो 1950 में ही भारत सरकार के द्वारा इसकी जो उपयोगिता है, इसकी जो विशालता होती है, वैज्ञानिक और इसका जो पौराणिक महत्व है, उसी को ध्यान में रखते हुए बरगद को भारत के राष्ट्रीय वृक्ष के तौर पर घोषित किया गया था। साइंटिफिक नेम की अगर हम लोग बात करते हैं तो फाइकस बेंगालेंसिस, क्या नाम है? फाइकस बेंगालेंसिस, ये हमारे बरगद का वैज्ञानिक नाम है। आगे बात करेंगे भारत की राष्ट्रीय मुद्रा की। तो आप सभी को पता होगा कि भारतीय रुपया ये हमारे भारत की आधिकारिक मुद्रा है। आप सभी को ये भी पता होना चाहिए कि वर्ष 2010 में आईआईटी के एक हमारे विद्यार्थी उदय कुमार जी के द्वारा इस रुपए के सिंबल को डिजाइन किया गया था और 8 जुलाई 2011 को इसे अडॉप्ट किया गया। सिंबल की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसमें आपको रा देखने को मिलेगा जो कि हमारा देवनागरी लिपि से लिया गया है, और लैटिन अक्षर आर भी आपको देखने को मिलेगा। तो ये जरूर ध्यान रखिएगा कि देवनागरी व्यंजन आर और लैटिन अक्षर आर के आधार पर हमारे भारत के रुपए के सिंबल को डिजाइन किया गया है। अब बात करेंगे भारत के राष्ट्रीय फूल की। तो भारत के राष्ट्रीय फूल की अगर हम लोग बात करते हैं तो कमल हमारे भारत का राष्ट्रीय फूल है। कौन सा? कमल हमारे भारत का राष्ट्रीय फूल है। और अगर हम लोग बात करते हैं कमल की तो आप सभी ने देखा होगा कि हमारे यहाँ की जो भी पौराणिक लोक कथाएँ होती हैं या जो आपके धर्म से जुड़ी हुई कथाएँ हैं उसमें आपको कमल कई स्थानों पर देखने को मिलेगा। तो इसी कारण से कमल को हमारे देश में राष्ट्रीय फूल का दर्जा दिया गया। साइंटिफिक नेम की अगर हम लोग बात करते हैं तो नीलम्बो नूसीफेरा गेटन आपके कमल यानी कि लोटस का साइंटिफिक नेम है। फिर बात करते हैं भारत के राष्ट्रीय फल की। तो सिंपल सा है, भारत का राष्ट्रीय फल है आपका आम। आम के बारे में आपको ये भी पता होना चाहिए कि हमारे भारत देश में आपको आम की कई सारी किस्में भी देखने को मिल जाएंगी। वैज्ञानिक नाम की अगर हम लोग बात करते हैं तो मैंगीफेरा इंडिका ये हमारे आम का वैज्ञानिक नाम है। फिर बात करते हैं भारत के राष्ट्रीय सब्जी की। तो राष्ट्रीय सब्जी क्या है? तो ध्यान रखिएगा कद्दू यानी कि जो पंपकिन है वो हमारे भारत की राष्ट्रीय सब्जी है। अच्छा, अब सवाल ये उठता है कि आलू के बजाय कद्दू को राष्ट्रीय सब्जी का दर्जा क्यों दिया गया होगा? तो देखिए, अगर हम लोग बात करते हैं कद्दू की, तो कद्दू को एक तो आसानी से आप कहीं पर भी किसी भी स्थान पर उगा सकते हैं और आपको पता होगा कि कद्दू जब थोड़ा सा पक जाता है तो इसके अंदर मिठास भी आ जाती है और जो हमारे देश में गरीब तबके के लोग हैं वो भी आसानी से कद्दू को उगा सकते हैं या कद्दू तक उनकी पहुंच होती है। तो कई बार कद्दू को आपके गरीबों की सब्जी भी कही जाती है। तो ध्यान रखिएगा, इसी सबको शायद ध्यान में रखते हुए भारत के राष्ट्रीय सब्जी का दर्जा आपके कद्दू को दिया गया है।
फिर बात करते हैं भारत के राष्ट्रीय खेल की। तो आपको ये पता होना चाहिए कि आधिकारिक तौर पर हमारे भारत का कोई भी राष्ट्रीय खेल नहीं है, लेकिन आज़ादी के पहले और आज़ादी के काफ़ी समय तक हमारे देश का दुनिया में हॉकी के खेल में वर्चस्व था। मेजर ध्यान चंद्र सिंह या फिर अन्य जो खिलाड़ी हैं उनके बारे में आप सभी ने सुना होगा। तो इसी को ध्यान में रखते हुए कई बार हॉकी को हमारे देश का राष्ट्रीय खेल कहा जाता है, लेकिन आपको ये ज़रूर ध्यान रखना है कि आधिकारिक तौर पर हमारे देश का कोई भी राष्ट्रीय खेल नहीं है। फिर बात करते हैं भारत के राष्ट्रीय सरीसृप की। तो राष्ट्रीय सरीसृप की अगर हम लोग बात करते हैं तो हमारे दक्षिण भारत के राज्यों में जो किंग कोबरा पाया जाता है, खास तौर पे ऐसे रीजन जहाँ पर आपके जंगल वगैरह हैं या जहाँ पर आपके फॉरेस्ट कवर ज़्यादा हैं, वहाँ पर आपको किंग कोबरा देखने को मिलेगा। ध्यान रखेंगे, जैसे हमारा उत्तर भारत है, यानी कि हम बात करें यूपी की, बिहार की या फिर राजस्थान वगैरह की, तो यहाँ पर आपको किंग कोबरा बहुत ही कम या फिर बिल्कुल ना के बराबर देखने को मिलेगा। यहाँ पर कोबरा की दूसरी प्रजाति मिलती है जिसे हम लोग कोबरा ही कहते हैं, सिंपल कोबरा, तो वो आपका एक अलग सांप है। लेकिन जब हम लोग किंग कोबरा की बात करते हैं तो ये आपके एक अलग तरीके का सांप होता है। तो ध्यान रखिएगा, किंग कोबरा को भारत के राष्ट्रीय सरीसृप के तौर पर घोषित किया गया है। किंग कोबरा की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये दुनिया का एकमात्र ऐसा सांप है जो कि अपने अंडों के लिए घोंसला बनाता है। यानी कि घोंसला बनाने की ये जो प्रवृत्ति है वो आपको किसी और सांप में देखने को नहीं मिलेगी, ये सिर्फ आपको किंग कोबरा में देखने को मिलेगी। और आपको ये भी ध्यान रखना है कि यह एक पॉइजनस स्नैक है, यानी कि यह जहरीला होता है। और इस सांप की जो लंबाई है वो आपके 19 फीट तक हो सकती है। तो ध्यान रखिएगा, काफ़ी बड़ा सांप होता है। और अगर हम लोग दुनिया के सबसे विषैले सांपों की बात करते हैं तो इतनी लंबाई आपके किसी भी जहरीले सांप की नहीं होती है। तो ये ज़रूर ध्यान रखिएगा कि किंग कोबरा अपने अंडों के लिए घोंसला स्वयं बनाता है और ये दुनिया का सबसे लंबा विषैला सांप भी है। फिर बात करेंगे भारत के नेशनल प्लेज यानी कि राष्ट्रीय प्रतिज्ञा की। तो आपको ये ध्यान रखना है कि भारतीय गणराज्य के प्रति जो निष्ठा की शपथ है वही हमारे भारत की राष्ट्रीय प्रतिज्ञा है। निष्ठा की शपथ आप लोग कई बार किताबों में ऐसा देखा होगा कि भारत हमारा देश है, हम सब भारतवासी भाई बहन हैं, हमें अपना देश प्राणों से भी प्यारा है, इसकी समृद्धि और विविध संस्कृति पर हमें गर्व है। तो ये आपके निष्ठा की शपथ है। कई बार यहाँ पर हम भारतवासी भाई बहन हैं, इसको कई लोग अवॉइड भी कर देते थे क्लास वगैरह में।
अगर हम लोग इस राष्ट्रीय प्रतिज्ञा की बात करते हैं तो वर्ष उन्नीस सौ बासठ में पी वेंकट सुब्बा राव जी के द्वारा तेलुगु भाषा में इसको लिखा गया था। बाद में इसका अलग-अलग भाषाओं में अनुवाद किया गया। आपको ये भी ध्यान रखना है कि ये जो निष्ठा की शपथ है इसको सबसे पहली बार वर्ष उन्नीस सौ तिरसठ में विशाखापट्टनम में एक स्कूल के बच्चों के द्वारा लिया गया था। तो ये जरूर ध्यान रखिएगा कि भारतीय गणराज्य के प्रति जो निष्ठा की शपथ है वो हमारे यहाँ का नेशनल प्लेज है। उन्नीस सौ बासठ में पी वेंकट सुब्बा राव जी के द्वारा तेलुगु भाषा में इसको लिखा गया था। तो इस प्रकार से जो भी हमारे भारत के राष्ट्रीय प्रतीक हैं उन सभी के बारे में हमने डिस्कस कर लिया है। वीडियो आपको कैसा लगा ये आप लोग नीचे कमेंट में बता सकते हैं और आने वाले वीडियो में आप लोग और किन टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहते हैं यह भी आप लोग नीचे कमेंट में बता सकते हैं। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।